तो दोस्तों ठीक हो ना आप सब। ये है मेरे पास रियलमी का realme 13 plus और realme 12 plus। Realme 12 plus में आप लोगों को एक प्लस पॉइंट देखने को मिल जाता है, क्योंकि इसमें आप लोग को एट एम पी का अल्ट्रा वाइड भी देखने को मिलता है। बाकी दोनों स्मार्टफोन में आप लोग को सोनी का एल वाई टी सिक्स हंड्रेड का सेंसर देखने को मिल जाता है, फिफ्टी एम पी का कैमरा दिया गया है और टू एम पी का डेप्थ सेंसर, सिक्सटीन एम पी का सेल्फी कैमरा। तो camera Test कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हो फोटो का ऑप्शन, और यहाँ पे मैं फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक कर लेता हूँ और ये सारा फ़ोटो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। और आप लोग अभी ही देख लीजिए कि कैसा कैसा किससे फ़ोटो आ रहा है। आप लोगों को भी देख के अंदाज़ा लग जाएगा, और अगर नहीं लग पाया तो मैं आप लोगों को लास्ट में बताने वाला हूँ। दोनों ही स्मार्टफोन से आप ट्वेंटी एक्स तक जूम कर पाओगे और जूम मैंने कर लिया है और फ़ोटो का क्वालिटी आप लोग देख सकते हो। मैं यहाँ पे फ़ोटो क्लिक करता जा रहा हूँ और ये सारा फ़ोटो मैं आप लोगों को अब दिखाने वाला हूँ। आप लोग देख के बताना कि कैसा लग रहा है, लेकिन हाँ उससे पहले एक वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो पहले देख सकते हो realme 12 plus का मैं, मैं आप लोगों को फ़ोटो दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे realme 12 plus से लिया गया फ़ोटो आप देख सकते हो, ट्वेंटी एक्स जूम करके कुछ इस तरह का क्वालिटी आता है। और अब आप लोग देख लीजिए realme 12 plus से लिया गया फ़ोटो। तो देख सकते हो यहाँ पे realme 12 plus, और इसमें आप लोग को एक प्लस पॉइंट मैंने आप लोगों को बताया कि इसमें आप लोग को एक आठ एम पी का अल्ट्रा वाइड देखने को मिल जाता है, जो कि realme 13 plus में नहीं दिया गया है। तो यहाँ से realme 12 plus वाला स्मार्टफोन से लिया गया फ़ोटो का क्वालिटी वगैरह देख सकते हो ट्वेंटी एक्स जूम करने के बाद। अब देखते हैं पोर्ट्रेट में। तो देखो यहाँ पे मैंने पोर्ट्रेट में लिया है realme 13 plus से, और ये वाला है realme 12 plus से पोर्ट्रेट में लिया गया फ़ोटो कुछ इस तरह का आता है realme 12 plus से। दोनों ही कैमरा सेम है, मतलब सोनी के एल वाई टी सिक्स हंड्रेड का सेंसर दोनों में यूज़ किया गया है। यहाँ पे मैं वीडियो में जूम कर लेता हूँ, टेन एक्स तक जूम होता है और जूम करने के बाद कैसा वीडियो आता है तो यहाँ पे देख सकते हो कि किस तरह का फ़ोटो मतलब वीडियो क्वालिटी आता है दोनों में। दोनों में मैंने टेन एक्स तक जूम कर लिया है, टेन एक्स तक दोनों में जूम होते हैं और मतलब ज़्यादा कुछ खास अंतर देखने को नहीं मिलता है, बट यहाँ पे थोड़ा सा realme 12 plus ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है, आप यहाँ पे वीडियो में भी देख सकते हो। और इन दोनों स्मार्टफोन में आप लोग को स्ट्रीट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, 130 एम एम तक आप जूम कर सकते हो स्ट्रीट के ऑप्शन से। तो यहाँ पे 26 एम एम, बावन एम एम दिया गया है। इस समय मैं फ़ोटो क्लिक कर लेता हूँ, फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि यह फ़ोटो सबका क्वालिटी किस तरह आता है। तो देख सकते हो यहाँ पे पहले realme twelve sorry realme 13 plus का स्मार्टफोन से लिया गया फ़ोटो आप देख सकते हो, स्ट्रीट ऑप्शन से लिया गया है। और यहाँ पे अब आप देख सकते हो realme 12 plus वाला से लिया गया है ये सारा फ़ोटो। तो दोनों सेम ही आते हैं, मतलब ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है, ज़्यादा कुछ अंतर के अंतर ही नहीं है, मतलब थोड़ा सा लाइट वगैरह का इधर उधर अंतर है, बाकी सेम ही है। मतलब मुझे दोनों ही स्मार्टफोन के कैमरे सेम ही लगे क्योंकि सेम ही है। और इसमें अब सेल्फी कैमरा से फ़ोटो ले लेते हैं। तो यहाँ पे नॉर्मल में सेल्फी कैमरा से मैं फ़ोटो क्लिक कर रहा हूँ, फिर पोर्ट्रेट में क्लिक करके दिखाऊंगा और दोनों का क्वालिटी मैं आप लोगों को वीडियो के लास्ट में दिखा दूंगा। तो वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस वीडियो को मैं उतना अच्छे तरीके से नहीं बना रहा क्योंकि मतलब दोनों ही स्मार्टफोन का कैमरा सेम ही है, तो क्या इतना झंझट करना। मतलब अगर आप इन दोनों स्मार्टफोन में से किसी एक को भी ले लेते हो तो कैमरा आप लोगों को दोनों में सेम ही देखने को मिलेगा। बस एट एम पी का अल्ट्रा वाइड आप लोगों को realme 12 plus में देखने को मिलेगा, जो कि realme 13 plus में नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हो कैमरा वगैरह का क्वालिटी। दोनों ही स्मार्टफोन से पीछे के कैमरे से फोर के थर्टी एफ पी एस पर रिकॉर्ड कर पाओगे और फ्रंट से एक हज़ार अस्सी पी में थर्टी एफ पी एस पर।